हेलो दोस्तों, कैसे हो? तो दोस्तों आज के इस नए वीडियो में आप सबका स्वागत करता हूं। तो दोस्तों आज के इस नए वीडियो में लोग बात करने वाले ipl 2023 के नेक्स्ट मैच के बारे में, जो कि होने वाला है सनराइजर्स hyderabad vs rajasthan Royals, इन दोनों टीमों के बीच में। दोस्तों ये मैच दोपहर को साढ़े तीन बजे स्टार्ट होगा। वेन्यू होने वाला है Rajiv Gandhi international cricket stadium Hyderabad. तो दोस्तों दोनों टीम बहुत सॉलिड लग रही है, बहुत ज्यादा बैलेंस टीम्स लग रही है और ये मैच बहुत इंटरेस्टिंग होने वाला है। बहुत सारे ऐसे न्यू प्लेयर्स हैं जो आपके लिए गेम चेंजर साबित हो सकते हैं, स्पेशली SRH की टीम में, तो वीडियो को बिल्कुल मिस मत करना। आगे बढ़ने से पहले आपको करना क्या है, Telegram Channel से ज्वाइन होना है। Final Updates, फाइनल Teams आपको Telegram Channel पे ही मिलती है। Telegram Channel की लिंक आपको कमेंट सेक्शन में फर्स्ट कमेंट में या तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, तो जरूर ज्वाइन हो जाना। ओके, बढ़ते आगे बात करते हैं सबसे पहले पिच रिपोर्ट के बारे में। तो ये जो पिच होती है ना, ये पाटा विकेट होती है, बिल्कुल फ्लैट विकेट होती है, बहुत रन बनते हैं। और जो आउटफील्ड होती है बहुत ज्यादा क्विक होती है। हम लोगों ने रिसेंटली यहाँ पे बहुत रन बनते हुए दिखे हैं। जो यहाँ पे last T twenty international match हुआ था, ऑस्ट्रेलिया वर्सेस इंडिया का हुआ था, ठीक है, वर्ल्ड कप से पहले ऑस्ट्रेलिया जब यहाँ पे आई थी टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप से पहले ऑस्ट्रेलिया ने 186 बनाए थे, इंडिया ने 187 इजीली बना दिए थे। सूर्या ने उस मैच में बहुत जबरदस्त बैटिंग करी थी और बहुत अच्छी बैटिंग विकेट थी। स्पिन को जरूर आठ विकेट्स मिली थी, बट उतना स्पिनर्स के लिए भी हेल्प नहीं था, ठीक है। और जो 2019 का यहाँ पे ipl हुआ था, आठ मैचेस हुए थे, आठ में से पांच मैचेस बैटिंग फर्स्ट ने जीते थे, बैटिंग सेकंड ने तीन मैचेस जीते थे, ठीक है। पिछले दो ipl में यहाँ पे एवरेज फर्स्ट इनिंग स्कोर 166 का रहा है, बट जब से यहाँ पे इस ग्राउंड पे चेंजेस हुए हैं, ये ग्राउंड मतलब बहुत जबरदस्त बैटिंग के लिए अच्छा रहा है। तो वही वैसा ही कुछ आपको फिर से देखने को मिलेगा। Definitely with new ball pacers का यहाँ पे हेल्प रहेगा, because SRH highly rely करती है पेसर्स पे, तो उनका होम वेन्यू तो ऑब्वियसली वो पिच पे ग्रास छोड़ने वाले हैं, ठीक है। बढ़ते आगे बात करते हैं सबसे पहले SRH के बारे में। तो पहले कुछ मैचेस के लिए फिर फर्स्ट मैच के लिए भुवनेश्वर कुमार कैप्टनसी करेंगे, बिकॉज एडम मार्करम अवेलेबल नहीं है, ठीक है। तो भुवनेश्वर कुमार कैप्टनसी करेंगे, अभिषेक शर्मा के साथ मयंक अग्रवाल ओपन करेंगे। तो दो इंडियन ओपनर्स आपको देखने को मिल जाएंगे टूर्नामेंट में, ठीक है। उसके बाद अगर आप देखोगे तो आपको मयंक अग्रवाल, माफ करना, राहुल त्रिपाठी मिलते हैं नंबर तीन पे, अगेन एक इंडियन प्लेयर, सो ये भी एक अच्छी बात है, तीनों बहुत अच्छे हैं। Harry Brook young young talent, जिस तरीके से उन्होंने इंग्लैंड के लिए परफॉर्म किया, टेस्ट क्रिकेट में परफॉर्म किया, वनडे क्रिकेट में परफॉर्म किया, बट लेट्स सी कैसा करते हैं टी ट्वेंटी क्रिकेट में, वो भी इंडिया में आके, फर्स्ट टाइम इंडिया में आ रही है, ठीक है। उसके बाद Glenn Phillips quality player, Abdul Samad है। देखो अब्दुल समाद का क्या अगर रहेगा पता है, अगर पहले बैटिंग है वो SRH की तो आपको अब्दुल समाद खेलते प्लेइंग इलेवन में दिखेंगे, और अगर पहले बॉलिंग आ जाती है SRH की तो आपको अब्दुल समाद ना सेकंड इनिंग में एज अ इंपैक्ट प्लेयर आते हुए दिख सकते हैं, ठीक है। तो ये थोड़ा नोट करके चलना। फिर सुंदर है, भुवनेश्वर कुमार है, फजलहक फारूकी, उमरान मलिक है, टी नटराजन, इनके पास आदिल रशीद भी है। ये लोग ना टी नटराजन के ऊपर आदिल रशीद भी खिला सकते हैं। ये अभी मैंने प्लेइंग इलेवन में सिर्फ तीन ओवरसीज प्लेयर्स का नाम लिखा है, बिकॉज तीन ओवरसीज प्लेयर्स तो इनके अवेलेबल नहीं है। हेनरी क्लासेन जैसे हम लोग आगे अगर बढ़े, आपको मैं दिखाता हूँ, head Aiden Markram, Marco Jansen, Heinrich Klaasen, all three are South African, all three are not available, ठीक है। And then Akeal Hosein, Adil Rashid both are available. Adil Rashid खेल सकते हैं टी नटराजन के ऊपर या फिर अब्दुल समाद के ऊपर अगर पहले बॉलिंग आ जाती है सनराइजर्स हैदराबाद की, तो ये नोट करके चलना।
फिर इनके पास कार्तिक त्यागी है, क्वालिटी राइट आर्म पेसर, ठीक है। और फिर कुछ यंगस्टर्स इन्होंने ऐड किए, उनके उनके ऊपर भी हम लोग आगे बात करेंगे। बात करते हैं इनके रिसेंट फॉर्म के बारे में, तो अभिषेक शर्मा का रिसेंट फॉर्म अच्छा रहा है, सैयद मुश्ताक अली ट्रॉफी में अच्छा किया था, दस मैच में ढाई सौ के ऊपर रन बनाए थे, प्लस फिफ्टी फाइव हाई स्कोर था और दस विकेट भी निकाली थी, तो इनका नोट करके चलना। मयंक अग्रवाल ने सैयद मुश्ताक अली में कुछ खास नहीं किया था, बिल्कुल अच्छा परफॉर्मेंस देखने को वहाँ पे नहीं मिला था, बट यार आपको पता है कि किस लेवल पे खेलते हैं, ठीक है, और खुद को प्रूव करने की पूरी कोशिश करेंगे। अभी फॉर्म इनका रिटर्न आया है, रिसेंटली सब रणजी ट्रॉफी खेल रहे थे, वहाँ पे अच्छा कर रहे थे, तो इनका नोट करके चलना। राहुल त्रिपाठी इंटरनेशनल डेब्यू किया, पांच टी ट्वेंटी मैचेस खेले और वहाँ पे डिसेंट परफॉर्मेंस देखने को मिला। हिट और मिस टाइप प्लेयर, मतलब हिट और मिस मतलब बिल्कुल ही एक ही गियर में खेलते हैं, फिफ्थ गियर में, बिल्कुल अपने खुद के विकेट के बारे में सोचते नहीं है, बट प्लेयर बहुत तगड़े हैं। हैरी ब्रूक पिछले कुछ टी ट्वेंटी मैचेस देखो, ऐसे कोई बहुत इंप्रेसिव आपको नंबर टी ट्वेंटी क्रिकेट में नहीं मिलेंगे। एक फोर्टी टू की पारी है, फिर एक एटी वन not out की पारी है, एक फोर्टी सिक्स not out की पारी है। पिछले चार टी ट्वेंटी मैचेस जो मोस्टली उन्होंने वर्ल्ड कप में खेले थे, वहाँ पे बारह, एक, सात, चार, बीस कुछ इस तरीके से रन बनाए थे। पाकिस्तान में जब गए, पीएसएल में खेले, पीएसएल उसके बाद सेवन मैचेस की टी ट्वेंटी सीरीज हुई, वहाँ पे खेले, जबरदस्त परफॉर्मेंस किया। बट जब पाकिस्तान के बाहर खेले, like T twenty world cup खेलने ऑस्ट्रेलिया गए, कुछ खास नहीं किया था, बट बहुत तगड़ा टैलेंट है। सो लेट्स सी क्या होता है जब ये इंडिया में खेलेंगे। ग्लेन फिलिप्स अगेन इनका टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप अच्छा रहा था, एक हंड्रेड भी उन्होंने टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में लगाया था। पिछले एक दो साल इनके लिए बहुत अच्छे रहे, विकेट कीपिंग भी करेंगे। वैसे वैसे तो ये हर चीज कर लेते हैं, विकेट कीपिंग करते हैं, बैटिंग करते हैं, बॉलिंग करते हैं, सब कुछ करते हैं, बट यहाँ पे मेरे हिसाब से विकेट कीपिंग करेंगे। अब्दुल समद, इनका अच्छा रहा था सैयद मुश्ताक अली, इन्होंने बड़े बड़े शॉट्स लगाए थे और अच्छा किया भी था, fifty five, forty one not out, forty six not out, तो इनका नोट करके चलना। वॉशिंगटन सुंदर पिछले दो टी ट्वेंटी मैचेस में पचास रन, दो विकेट प्लस दस रन प्लस वन विकेट, सामने लेफ्ट हैंड बैटर से इनका रोल रहने वाला है। भुवनेश्वर कुमार, उतने विकेट्स मिले नहीं पिछले कुछ मैचेस में, एक विकेट, दो विकेट, देन एक विकेट, एक विकेट। तो पिछले अगर आप देखोगे तो करीबन आठ नौ मैचेस में करीबन टोटल चार ही विकेट्स मिली है, पांच विकेट्स मिली है, तो ये नोट करके चलना। बट यहाँ पे ये मेन डेथ और बॉलर रहेंगे, तो उस वजह उस वजह से आप लोग इनको डेफिनेटली ट्राई कर सकते हो। फजल फारूकी क्या बॉलर है भाई साहब, इनका रिसेंट फॉर्म नेक्स्ट लेवल रहा है, ठीक है, बहुत जबरदस्त बॉलिंग करी है, zero wicket, three wicket, three wicket, zero wicket, three wicket, one one two two one, consistently अच्छी बॉलिंग करी है विथ न्यू बॉल और मेडन ओवर्स भी डाली हुई है, बहुत अच्छी बॉलिंग करी है, तो इनका नोट करके चलना, ये गेम चेंजर रहने वाले हैं। उमरान मलिक, इन्होंने रिसेंटली बहुत अच्छा किया टीम इंडिया के लिए, लास्ट ईयर भी इनका ipl अच्छा रहा था, पेस इनके पास 150 प्लस डालते हैं, इंपॉर्टेंट रहेंगे, बिकॉज यस्टरडे हम लोगों ने देखा था जब मार्क वुड ने 150 डाला था तो क्या हालत करी थी मार्क वुड ने, तो ऐसा ही कुछ उमरान मलिक कर सकते हैं। टी नटराजन डिसेंट सैयद मुश्ताक अली इनका रहा था, बहुत क्रिकेट इन्होंने रिसेंटली खेला नहीं due to injury, but quality death और स्पेशलिस्ट है, ठीक है। एडम मार्करम अवेलेबल नहीं है, मार्को यानसन अवेलेबल नहीं है, हेनरी क्लासन अवेलेबल नहीं, अकील हुसैन अवेलेबल है, बट पिछले कुछ मैचेस इनके खास रहे नहीं है। Adil Rashid could be the game changer, तो इनका नोट करके चलना, ठीक है। उसके बाद बात करें हम लोग कार्तिक त्यागी की तो क्वालिटी पेसर है, बट इनके पास ऑलरेडी इतने सारे इंडियन पेसर है तो मुझे नहीं लगता इनको चांस मिलेगा। उपेंद्र यादव डोमेस्टिक में अच्छा करके आए, 67, 35, 10 not out, 838, तो इनका नोट करना, विकेट कीपर बैटर है। अनमोलप्रीत सिंह लास्ट ईयर तक मुंबई के लिए खेल रहे थे, कुछ चांसेस दिए मुंबई ने बट कुछ खास कर नहीं पाए थे। रिसेंटली उन्होंने सैयद मुश्ताक अली खेला हुआ 59, 50, 30, 20, 64, वहां पे परफॉर्म जरूर किया, अच्छे लगते हैं जब खेलते हैं, बट अभी इंटरनेशनल करना ipl में कुछ खास नहीं कर पाए। मयंक डागर लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स है, पिछले कुछ मैचेस देखो इनके सैयद मुश्ताक अली में दो विकेट, दो विकेट, दो विकेट, दो विकेट, दो विकेट, जीरो विकेट, दो विकेट, क्या बॉलिंग करिए, ठीक है। Mayank Markande right arm leg break spinner, Syed Mushtaq Ali में अच्छा किया था बट अभी थोड़ा सा इनका मतलब ipl लेवल पे उतना अच्छा नहीं कर पाए। नीतीश रेड्डी राइट ऑलराउंडर है, थोड़ी बहुत बैटिंग थोड़ी बहुत बॉलिंग भी करना जानते हैं। सनवीर सिंह इन्होंने इंप्रेस किया था सैयद मुश्ताक अली ट्रॉफी में, 27 not out, 55 not out, 17, 16 not out, थोड़ी बहुत आइटम मीडियम बॉलिंग कर लेते हैं। Vimran Sharma right hand left sorry left hand batter है, लेग ब्रेक बॉलिंग करते हैं, 50, 11, 63 plus 2 wicket, 4 run plus 4 wicket, ठीक है। उसका समर्थ व्यास, इनका परफॉर्मेंस देखो 97, 14, 34, 12, 33, 27, 97, स्ट्राइक रेट है 150 का। तो भाई साहब इनका भी नोट करना, ये गेम चेंजर बन सकते हैं। तो इनके पास क्वालिटी यंगस्टर्स दिख रहे हैं बट खेलने का थोड़ा सा चांस मेरे हिसाब से कम मिलेगा, but as a impact player कोई भी ऐड हो सकता है, ठीक है। उसके बाद बात करते हैं हम लोग लास्ट सीजन की, तो अभिषेक शर्मा ने इनके लिए सबसे ज्यादा रन बनाए थे करीबन 30 के एवरेज के साथ, अच्छा सीजन इनका इनके लिए रहा था। त्रिपाठी ने 37 के एवरेज के साथ करीबन 413 रन बनाए थे। मार्करम का 47 का एवरेज था। मयंक अग्रवाल ने स्ट्रगल किया था पंजाब के लिए, सिर्फ 16 का एवरेज रहा था। सुंदर का 14 का एवरेज रहा था SRH के लिए ओनली। मोस्ट विकेट्स में उमरान मलिक को 22 विकेट्स मिली थी लास्ट ईयर। नटराजन को भी 11 मैच में 18 विकेट्स थी। भुवनेश्वर कुमार को 14 मैच में सिर्फ 12 विकेट्स थी। यानसन को 8 में 7, सुंदर को 9 में 6 विकेट, फरूकी को 3 मैच में 2 विकेट, अभिषेक शर्मा को 3 इनिंग्स में 1 विकेट और कार्तिक त्यागी को 2 मैच में 1 विकेट मिल गया था। ओके, बढ़ते आगे बात करते हैं राजस्थान रॉयल्स के बारे में। तो दोस्तों राजस्थान रॉयल्स की अगर हम लोग बात करें तो टीम अच्छी लग रही है, ठीक है। बटलर जायसवाल ओपन करेंगे, नंबर 3 पे Sanju Samson, Padikkal, Shimron Hetmyer, Riyan Parag, Jason Holder. तो नंबर 7 तक इनके पास बैटिंग है। एवं रविचंद्रन अश्विन अच्छी बैटिंग करते हैं, सबको पता है। लास्ट ईयर तो इन्होंने एज अ फ्लोटर अश्विन का बहुत यूज किया था। तो इनके पास चहल, ट्रेंट बोल्ट और कुलदीप सेन। प्रसिद्ध कृष्णा की इंजरी इनको थोड़ी सी खटकेगी और प्रसिद्ध कृष्णा की जगह भी कुलदीप सेन आपको मोस्ट ऑफ मैचेस खेलते हुए दिखने चाहिए, बट ओवरऑल अच्छी टीम लग रही है, ठीक है। और लास्ट ईयर फाइनल भी खेली थी। बात करते हैं ये बाकी प्लेयर्स, जैसे कि अगर आप देखो कि इनके पास जो रूट है, इन्होंने जो रूट को ऐड किया बट खेलने का मौका कम मिलेगा। इनके पास एडम चैम्पा आल्सो, तो ये भी क्वालिटी स्पिनर है और इनका जो होम वेन्यू है सवाई मानसिंह, वहाँ पे बड़ा ग्राउंड है, तो एडम चैम्पा अच्छा कर सकते हैं। डोनावन फरायरा अच्छे प्लेयर है। नवदीप सैनी इनके पास एक और इंडियन पेसर है, तो कुलदीप सेन की जगह इनको चांस मिल सकता है। बाकी इनके पास बहुत सारे प्लेयर्स है, तो लेट्स सी, ठीक है। Obed McCoy is not available, तो इनको इग्नोर कर दो, ठीक है। बढ़ते आगे बात करते हैं हम लोग रिसेंट फॉर्म के बारे में तो बटलर का फॉर्म भाई सब इनका फॉर्म खराब हो ही नहीं रहा, ठीक है। नेक्स्ट लेवल खेलते हैं टी ट्वेंटी स्पेशलिस्ट 70 67 40, ठीक है। यशस्वी जायसवाल, सैयद मुश्ताक अली, इन्होंने भी अच्छा किया तो इनका फॉर्म भी बहुत अच्छा देखने को मिला था। फिर देवदत्त पाडिकल है, सैयद मुश्ताक अली में इन्होंने एक हंड्रेड लगाया था, वन ट्वेंटी फोर की पारी खेली थी, तो इनका नोट करना। संजू सैमसन अच्छा करके आए thirty sixty one fifty nine, Syed Mushtaq Ali में इन्होंने भी अच्छा किया था। देन शिमरन हेटमायर है, पिछले कुछ टी ट्वेंटी मैचेस देखो तो fourteen not out, thirty seven not out, seventy, thirteen not out, fifty four, thirty six, twenty five not out, तो बहुत इंपॉर्टेंट रहेंगे। रियान पराग सैयद मुश्ताक अली में ढाई सौ रन बनाए थे, प्लस छह विकेट भी निकाली थी, स्ट्राइक रेट भी जबरदस्त रहा था। पिछला एक साल रियान पराग के लिए बहुत अच्छा रहा डोमेस्टिक में, तो लेट्स सी कि ये ipl में क्या कर रहे थे। बहुत इन्वेस्ट राजस्थान रॉयल इनमें कर चुकी है, बट इनमें टैलेंट भी है। होल्डर के पिछले दो टी ट्वेंटी मैचेस में दो विकेट से, अश्विन के पिछले चार टी ट्वेंटी मैचेस में चार विकेट से, दोनों बैटिंग भी ठीक ठाक कर लेते हैं। युजवेंद्र चहल पिछले चार टी ट्वेंटी मैचेस में इनके नाम पे चार विकेट से, ला, लास्ट ईयर के हाईएस्ट विकेट टेकर रहे थे पूरे टूर्नामेंट के, ठीक है। ट्रेंट बोल्ट, इनके थोड़े से ना जो सितारे गर्दिश में गए पिछले कुछ समय में, बिग बैश लीग में गए, वहां पे कुछ खास नहीं कर पाए। विकेट का कॉलम देखोगे तो एक एक विकेट आपको मोस्टली दिख रही और एक ही दो विकेट, एक ही बार दो विकेट्स निकाली है, ठीक है। तो ये थोड़ा सा इश्यू रहा है ट्रेंट बोल्ट के साथ, बट मुझे लगता है बहुत इंपॉर्टेंट पिक रहेंगे और मिस नहीं कर सकते। कुलदीप सेन सैयद मुश्ताक अली में पांच मैच में सिर्फ दो विकेट्स निकलती, बट क्वालिटी पेसर इनके पास पेस है। जो रूट, ये भी डोमेस्टिक माफ करना, ये जो इंटरनेशनल टी ट्वेंटी लीग हुआ था दो यू यूएई में, वहाँ पे इन्होंने अच्छा किया था। एडम जंपा क्वालिटी वहीं पे ये भी खेले थे, उन्होंने वहाँ पे बहुत सारी विकेट्स निकाली थी। फरारा खेल के आए हैं south Africa T twenty league, कुछ खास वहाँ पे तो किया नहीं था, बट अच्छे प्लेयर है, ऑलराउंडर है, विकेट कीपिंग भी करते प्लस बॉलिंग भी कर लेते थोड़ी बहुत। नवदीप सैनी आठ मैच में दस विकेट सैयद मुश्ताक अली में। ध्रुव जुरेल ठीक प्लेयर है, विकेट कीपर बैटर बैकअप रहेंगे, ठीक है। उसके बाद अगर देखो तो KC Cariappa right arm leg break spinner, ठीक है ये भी। Kuldeep Yadav left arm pacer, Kunal Singh left hand batter, अच्छे स्टैट्स है, थर्टी सिक्स के इनका एवरेज है, तो इनका नोट करके चलना, बट मेरे हिसाब से नहीं खेलेंगे। उसके बाद अब्दुल बासित ठीक प्लेयर है। मुरुगन अश्विन कुछ खास लास्ट ईयर किया नहीं था। के एम आसिफ एक अच्छे पेसर है, अच्छा किया भी था इन्होंने सैयद मुश्ताक अली ट्रॉफी में, चेन्नई सुपर किंग्स का हिस्सा रह चुके हैं। Akash Vashisht left arm orthodox spinner, थोड़ी बहुत बैटिंग भी करना जानते, बट मेरे हिसाब से अगेन इनका खेलने का चांस कम बनता है, बट स्ट्राइक रेट देख के अच्छा लग रहा है कि बड़े शॉट्स लगाना जानते हैं, तो एज ए इंपैक्ट प्लेयर इनको ट्राई किया जा सकता है। बात करते हैं पिछले सीजन की। जॉस बटलर भाई साहब ये जीते थे ऑरेंज कैप, 57 का एवरेज रहा था इनका, साढ़े आठ सौ के ऊपर रन बनाते थे, तो एक टाइम तो ऐसा लग रहा था कि ये विराट कोहली के रिकॉर्ड को ब्रेक कर देंगे, बट नहीं हो पाया था। संजू सैमसन का 28 का एवरेज रहा था पिछले साल, 458 रन बनाए थे 17 मैचेस में। टू बी ऑनेस्ट और थोड़े से रन होने चाहिए थे, और 100 रन अगर यहाँ पे होते, साढ़े पाँच सौ छः सौ रन होते तो ये स्टैट्स बहुत इंप्रेसिव लगते। तो इस बार संजू सैमसन को करना पड़ेगा। पार्टिकल का सिर्फ 22 का एवरेज था, कुछ खास सीजन लास्ट ईयर रहा नहीं था। स्टार्टिंग में ओपन किया, फिर नंबर 3 पे आए, फिर नंबर 4 पे आए, नंबर 5 पे आए, तो वो इशू रहा था पार्टिकल के साथ। हेटमायर का 44 का एवरेज था, इन्होंने बहुत इंप्रेस किया था नंबर 5 पे। जायसवाल का 25 का एवरेज रहा था, कुछ खास नहीं था बट बैटिंग अच्छी करी थी। अश्विन का 27 का एवरेज था, फ्लोटर के हिसाब से इनको यूज किया था, कभी वन डाउन भी भेजा था, तो ये नोट करना। और पराग का सिर्फ 16 का एवरेज था, ठीक है। मोस्ट विकेट्स में चहल को 27 विकेट्स थे लास्ट ईयर, बोल्ट को 16 मैच में 16 ही विकेट्स थी, होल्डर को 12 मैच में फोर्टीन विकेट्स थी। अश्विन को सेवनटीन मैचेस में ट्वेल्व विकेट्स मिली थी लास्ट ईयर, तो कुछ खास विकेट्स मिली नहीं थी। अश्विन को एट मैच में नाइन विकेट्स थी मुरुगन अश्विन को, ठीक है। कुलदीप सेवन को, कुलदीप सेन को सात मैच में आठ विकेट्स थी और नवदीप सैनी को दो मैच में तीन विकेट्स मिली थी लास्ट ईयर, ओके। बढ़ते आगे बात करते हैं हम लोग हेड टू हेड स्टैट्स की, तो S R H versus R R. S R H की ओर से अगर आप देखोगे यहाँ पे तो मयंक अग्रवाल का थर्टी का एवरेज बनता है आरआर के सामने, अच्छा एवरेज एक हंड्रेड भी लगा चुके हैं। राहुल त्रिपाठी का ट्वेंटी फोर का एवरेज फोर मैचेस में नाइन्टी सिक्स रन बनाए। सुंदर ने टू मैचेस टू इनिंग्स में सेवेंटी फाइव रन बनाए, जिसमें एक मैच में फोर्टी रन बनाए थे। Abhishek Sharma three matches twenty thirty run और Abdul Samad four two matches fourteen run. Most wicket Bhuvneshwar Kumar को फोर्टीन मैचेस में फोर्टीन विकेट्स मिली आरआर के सामने। बाकी उमरान मलिक को एक मैच में दो, नटराजन को तीन मैच में दो, सुंदर को पांच मैच में सिर्फ एक विकेट और शर्मा को तीन मैच में जीरो विकेट। बट सामने यशस्वी जायसवाल है, देवदत्त पाडिक्कल है, शिमरन हेटमायर है, तीन लेफ्ट हैंड बैटर्स है, तो सुंदर का रोल रहेगा। राजस्थान रॉयल्स की बात करें तो मोस्ट रन संजू सैमसन ने बनाए हैं, ठीक है। 44 का एवरेज इनका रहा है एसआरएच के सामने, हंड्रेड भी लगा चुके हैं, तो बहुत क्वालिटी, ठीक है। बटलर का थोड़ा सा स्ट्रगल लगा है, 23 का ही एवरेज है, बिकॉज उस टाइम पे राशिद खान हुआ करते थे जो बहुत परेशान करते थे, बट एक हंड्रेड भी लगा चुके SRH के सामने, वन ट्वेंटी फोर के पारी खेल चुके हैं। हेटमायर की बात करें तो इनका 32 का एवरेज अच्छा एवरेज है, ठीक है। पार्टिकल का 26 का एवरेज रहा है SRH के सामने। फिर रियान पराग का 29 का एवरेज रहा है छह मैचेस में और यशस्वी जायसवाल ने थ्री मैचेस में 68 रन 22 के एवरेज के साथ बनाए राजस्थान के सामने। मोस्ट विकेट में चहल को 20 विकेट्स मिली 17 मैच में SRH के सामने, अच्छा स्टैट्स है। बोल्ट को 9 मैच में 11 है, अश्विन को 16 मैच में सिर्फ 9 विकेट है, होल्डर को 5 में 5, सैनी को 4 में 5 और अश्विन को 4 मैच में, मुरुगन अश्विन को 4 मैच में 2 विकेट्स मिली है SRH के सामने। वेन्यू स्टैट्स की बात करें तो SRH की ओर से मयंक अग्रवाल ने यहाँ पे छह मैचेस खेले हैं, ठीक है। और अगर आप देखोगे तो छह मैचेस में करीबन उन्होंने निकाल लिए, बनाए हैं सेवेंटी थ्री रन, कुछ खास नहीं किया। त्रिपाठी ने भी यहाँ पे कुछ खास नहीं किया, सिर्फ सात का एवरेज रहा है, चार मैच में सिर्फ ट्वेंटी वन रन बनाए। मोस्ट विकेट में यहाँ पे भुवनेश्वर कुमार को थर्टी सिक्स मैचेस में थर्टी सिक्स विकेट्स है, सुंदर को दो मैच में जीरो विकेट है। राजस्थान की ओर से संजू सैमसन का पे स्टैट्स बहुत अच्छे, दो पांच मैच में दो सौ बत्तीस रन बनाए, सेवेंटी सेवन का एवरेज, जिसमें एक हंड्रेड भी लगाया हुआ है, ठीक है। बटलर ने यहाँ पे थ्री मैचेस में ट्वेंटी टू ही रन बनाए हैं और हेटमायर ने एक मैच में नाइन रन। मोस्ट विकेट्स में अश्विन को चार विकेट से यहाँ पे चार मैच में, चहल को तीन विकेट से पांच मैच में, बोल्ट को तीन मैच में एक, अश्विन को दो मैच में एक, होल्डर को एक मैच में जीरो विकेट, ओके। बढ़ते आगे बात करते हैं हम लोग प्लेयर बैटल्स की। Jos Buttler versus Bhuvneshwar Kumar, बहुत इंपॉर्टेंट बैटल बिकॉज सारी पब्लिक आएगी बटलर को कैप्टन करके। बट ये जो इंटरेस्टिंग बैटल है ना, ये देखो पांच बार आउट किया भुवनेश्वर कुमार ने बटलर को इंटरनेशनल क्रिकेट में, ipl में आज तक कभी आउट नहीं किया, बट बहुत रन भी नहीं दिए, 76 बॉल में सिर्फ 79 रन दिए, तो सोचो कितनी जबरदस्त भुवनेश्वर कुमार ने बॉलिंग करी है। उमरान मलिक एक बार आउट कर चुके बट 13 बॉल में 34 रन दिए हैं। फजल एक बार आउट कर चुके, बाकी किसी ने आउट नहीं किया। यशस्वी जायसवाल को अब तक किसी ने आउट नहीं किया है। पार्टिकल की बात करें, भुवनेश्वर कुमार एक बार आउट कर चुके, उमरान मलिक भी एक बार आउट कर चुके हैं। संजू सैमसन की बात करें तो भुवनेश्वर कुमार टोटल तीन बार आउट कर चुके, 111 रन देके। सुंदर एक बार आउट कर चुके, 18 बॉल में 42 रन देके।
शिमरन हेटमायर, भुवनेश्वर कुमार एक बार आउट कर चुके फोर्टी रन देके, उमरान मलिक ने एक बार आउट किया सिक्सटीन रन देके। उसके बाद बात करें अगर टी नटराजन की, तो टी नटराजन भी आउट कर चुके एक बार शिमरन हेटमायर को 17 बॉल में 34 रन देके। कार्तिक त्यागी एक बार आउट कर चुके, फजल भी एक बार आउट कर चुके हैं। रियान पराग की बात करें तो रियान पराग को टी नटराजन ने एक बार आउट किया 14 बॉल में 26 रन देके। अब बात करते हैं हम लोग एसआरएच के बैटर्स की, तो मयंक अग्रवाल, मयंक अग्रवाल की बात करें तो युजवेंद्र चहल टोटल छह बार मयंक को आउट कर चुके हैं, 72 रन देके, डोमिनेट किया है चहल ने, ठीक है। अश्विन भी तीन बार आउट कर चुके हैं, 65 रन देके, होल्डर एक बार आउट कर चुके हैं मयंक अग्रवाल को, ठीक है। अभिषेक शर्मा, चहल एक बार आउट कर चुके हैं, नवदीप सैनी भी एक बार आउट कर चुके हैं। वही बात करें राहुल त्रिपाठी की, तो अश्विन एक बार आउट कर चुके हैं, ट्रेंट बोल्ट एक बार आउट कर चुके हैं, चहल भी एक बार आउट कर चुके हैं। फिलिप्स की बात करें तो होल्डर दो बार आउट कर चुके हैं, फिलिप्स को 40 रन देके, अश्विन एक बार आउट कर चुके हैं, आठ बॉल में दो रन देके, चहल एक बार आउट कर चुके हैं, 18 बॉल में 31 रन देके। हैरी ब्रुक ऑलरेडी चहल ने इनको दो बार आउट किया हुआ है, नाइन बॉल में सेवन रन देके, बहुत इंटरेस्टिंग रहेगा मिडिल ओवर में। और होल्डर भी एक बार आउट कर चुके हैं हैरी ब्रुक को, ये भी नोट करके चलना, ओके। तो बहुत इंपॉर्टेंट स्टैट्स थे, आई होप बहुत सारी चीजें क्लियर हुई। अब बनाएंगे हम लोग स्मॉल लीग टीम, ओके। सो दोस्तों बात करते हैं एक्सचेंज 22 की, मतलब हम लोग बात करेंगे गिव अवे की, फ्री गिव अवे की, ठीक है। बहुत सिंपल फॉर्मेट है, आपको प्रेडिक्ट करना है और आप लोग फ्री में मनी जीतने वाले हो, ठीक है। तो आपको करना क्या, हम लोग वही उसी पे हम लोग बात करने वाले हैं। तो सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे कि हैदराबाद वर्सेस राजस्थान वाले मैच को ओपन कर लेंगे, ठीक है। और मल्टीबैगर में जाएंगे, मल्टीबैगर में जो भी आप लिस्ट देख रहे हो, ठीक है, जो भी लिस्ट देख रहे हो, इसमें से आपको प्रेडिक्ट करना है कि कौन सा प्लेयर सबसे ज्यादा पॉइंट्स देगा, ठीक है। जो भी पेंट, जो भी पॉइंट सिस्टम एक्सचेंज 22 की, उसके अकॉर्डिंग इस लिस्ट में से कौन सा ऐसा प्लेयर होगा जो हाईएस्ट पॉइंट इस मैच में देने वाला है, ठीक है। ये आपको प्रेडिक्ट करना है और किस तरीके से करना है, आपको कमेंट में जाना है। कमेंट में आपको जाके क्या करना है, आपको हैशटैग fantasy 11 circle आपको इस तरीके से डालना है। उसी कमेंट में आपको प्रेडिक्ट करना है कि कौन सा प्लेयर हाईएस्ट पॉइंट देने वाला है और उसके उसी कमेंट में आपको आपके एक्सचेंज 22 का फैंटेसी नेम भी ऐड कर देना है, ठीक है। इस फॉर्मेट में आपको ऐड करना है, पूरा वीडियो देखना है और अगर आप सही प्रेडिक्ट करते हो तो फिर आपके अकाउंट में आपको पैसे ट्रांसफर कर दिए जाएंगे, ठीक है। तो जल्दी से प्रेडिक्ट करो और बताओ मुझे कि कौन सा प्लेयर मल्टी बैगर बनेगा इस लिस्ट में से, ठीक है। उससे पहले हम लोग क्या करते हैं, हैदराबाद वर्सेस राजस्थान वाले मैच में जाके हम लोग थोड़ा बाई सेल देख लेते हैं, हम लोग यहाँ पे किस प्लेयर को बाई या फिर सेल कर सकते हैं। Trent Boult is there, Jos Buttler is there, Jason Holder is there, Ravichandran Ashwin is there, ठीक है। मान लो अगर पहले बैटिंग आ जाती है राजस्थान रॉयल्स की तो मैं थोड़ा सा होल्डर को सेल कर सकता हूँ, थोड़ा सा, ठीक है। सेम फॉर अश्विन, मैं थोड़ा सा अश्विन को भी सेल कर सकता हूँ, ठीक है। अगर पहले बॉलिंग आ जाती है अश्विन की तो मैं अश्विन को थोड़ा सा सेल कर सकता हूँ, ठीक है। संदीप शर्मा इज देयर, मेरे हिसाब से नहीं खेलेंगे, प्रसिद्ध कृष्णा की रिप्लेसमेंट है। Sanju Samson is there, Chahal is there, Hetmyer is there, Devdutt Padikkal is there, Kuldeep Sen है, भुवनेश्वर है, मयंक है, सुंदर है, नटराजन, राहुल त्रिपाठी, हैरी ब्रुक, फजलुक फारूकी, मयंक मार्कंडे, उमरान मलिक। मुझे लगता है चहल को थोड़ा सा बाय कर सकते हो थर्टी में, थोड़ा सा ज्यादा मत करना, बट हाँ आप रिस्क लेके बैटर्स को बाय कर सकते हो। यहाँ पे अश्विन और होल्डर को थोड़ा बहुत सेल कर सकते हो, ठीक है।
अब हम लोग चलते हैं यहाँ पे ट्रेडिंग सीरीज वाइज में, हम लोग देखते हैं कि राजस्थान की ओर से कौन से प्लेयर को आप लोग बाय सेल कर सकते हो पूरे टूर्नामेंट के लिए। Sanju is there, Buttler is there, Padikkal is there, then Jason Holder is there, ठीक है। चहल लास्ट टाइम 27 विकेट्स निकाली थी, ठीक है। बोल्ट, जायसवाल, अश्विन तो को थोड़ा सा सेल कर सकते हो अश्विन को, ठीक है। थोड़ा सा सेल करना अश्विन को, ज़्यादा मत करना, बिकॉज एज ए फ्लोटर इनको बैटर भी यूज़ करेंगे तो उस लॉजिक के हिसाब से थोड़ा सा मुश्किल बनेगा, बट हाँ अश्विन को थोड़ा सा आप डेफिनेटली सेल कर सकते हो, ठीक है। उसके बाद इनका मैच है हैदराबाद के अगेंस्ट, तो हैदराबाद के प्लेयर्स देख लेते हैं। Aiden Markram, Mayank Agarwal, Rahul Tripathi, Harry Brook, Umran Malik, Glenn Phillips, Natarajan, Sundar, Mayank Markande को मैंने ऑलरेडी मयंक मार्कंडे का एक शेयर सेल किया है, आप भी डेफिनेटली कर सकते हो, ठीक है। तो ये कुछ प्लेयर्स आप ट्राई कर सकते हो। इनके अलावा मुझे लगता है ये प्लेयर ट्राई करना चाहो कर सकते हो, मयंक अग्रवाल, राहुल त्रिपाठी जैसे बैटिंग है हैदराबाद, ये सात मैचेस यहाँ पे खेलने वाली है, तो इनके बैटर्स एंजॉय करेंगे, तो आप इनके बैटर्स को डेफिनेटली बाय करने का सोच सकते हो, ठीक है। बाकी अगर आपके पास ये एप्लीकेशन है तो पहले तो आपको डाउनलोड करना ही पड़ेगा। अगर आपको गिव में पार्टिसिपेट करना है तो आपको पहले इस एप्लीकेशन को डाउनलोड ही करना है, ठीक है। और ये एप्लीकेशन आपको एप्लीकेशन के लिंक कमेंट सेक्शन में फर्स्ट कमेंट में लिंक मिलेगी, वहां से डाउनलोड करो। और जैसे डाउनलोड करोगे, साइन अप करोगे, आपको फिफ्टी रुपीज़ एप्लीकेशन की ओर से मिल जाएंगे फ्री में खेलने के लिए, ठीक है। और केवाईसी करोगे तो और पचास रुपये मिल जाएंगे, तो डिपॉजिट करने की जरूरत भी नहीं पड़ेगी। और अगर आप गिव में सही से प्रेडिक्ट कर लोगे तो गिव का अमाउंट भी आपको फ्री में मिल जाएगा इस एप्लीकेशन के लिए। तो बिल्कुल मिस मत करो, जल्दी से डाउनलोड करो, कमेंट सेक्शन में आपको लिंक मिल जाएगी, ओके। सो दोस्तों ये रहे मेरे आठ प्लेयर्स स्मॉल लीग के, ठीक है। मैंने आठ प्लेयर्स ऑलरेडी पिक कर लिया स्मॉल लीग की टीम में, और ये ना आठ प्लेयर्स के साथ मैं हंड्रेड परसेंट जाऊंगा, ठीक है। यहाँ पे मैं कोई चेंज नहीं करूंगा। अब हमें और तीन प्लेयर्स को ऐड करना है, ठीक है। मैं रिस्क लेके मयंक को ड्रॉप करने का सोच सकता हूँ, अगर पहले मयंक की बैटिंग मतलब एसआरएच की बैटिंग आ जाती है तो, बाकी तो कोई सेंस नहीं बनता। अगर आप चाहो कंटिन्यू करना उनके साथ कर सकते हो, जैसे हम लोग अभी के लिए कर रहे हैं, ठीक है। बट मेरे हिसाब से फ्लॉप होंगे मयंक अग्रवाल पहले मैच में। अब यहाँ पे हम लोग और कौन से तीन प्लेयर्स ले सकते हैं? Glenn Phillips, very good option, very very good option, ठीक है। बाकी कोई मुझे खेलता हुआ नहीं दिख रहा। बैटिंग में हेटमायर थोड़ा नीचे बैटिंग करते हैं बट फॉर्म अच्छा है। पार्टिकल नंबर चार पे आएंगे, ठीक है। हैरी ब्रूक, यशस्वी जायसवाल, बहुत आर सॉलिड गेम चेंजर्स, बहुत are very good game changers और वेरी गुड पिक, ठीक है। मैंने जायसवाल को तो पिक कर ही लिया यहाँ पे, क्या हैरी ब्रूक को भी पिक कर ले? हाँ, मैंने हैरी ब्रूक को भी पिक कर लिया है। तो बाकी आप पार्टिकल हेटमायर को ले सकते हो। यार अभिषेक शर्मा ओपन करेंगे ये भाई साहब, इनका क्या करें, ठीक है, बिकॉज फॉर्म भी इनका अच्छा है, बॉलिंग भी थोड़ी बहुत कर सकते हैं, और सिलेक्शन देखो बिल्कुल भी नहीं है, नाइनटीन परसेंट सिलेक्शन ओनली, तो ये भी बहुत सॉलिड गेम चेंजर रहेंगे इस मैच के लिए। तो आप क्या कर सकते हो, हैरी ब्रूक के ऊपर अभिषेक शर्मा के साथ जा सकते हो, बिकॉज वो ओपन करेंगे, हैरी ब्रूक आपको मिडिल ऑर्डर में दिखेंगे, तो ये नोट करना। फॉर नाउ मैंने अभिषेक शर्मा को ड्रॉप किया है, ठीक है। बाकी जो रूट है, अब्दुल समद है, अर्श अनमोलप्रीत सिंह है, मुझे ऐसे कोई खेलता हुआ नहीं दिख रहा। मैं अभी भी श्योर नहीं हूँ अभिषेक और हैरी ब्रूक दोनों में से किसे लिया जाए, ठीक है। सामने बॉलिंग अच्छी है but I feel I still feel कि अभिषेक शर्मा इस मैच में रन बना सकते हैं, बट कैसे तीनों को एक साथ ले ले क्या, थोड़ा मुश्किल बन रहा है यार, ठीक है। बाकी देखते हैं। ऑर्डर मैंने होल्डर को लिया है, but other than Holder Ashwin is there.
Sundar is there. तो इन दोनों में से कोई एक, Riyan Parag for grand league definitely, ठीक है। बट मुझे लगता है यहाँ पे आ, लेने जैसे प्लेयर रहेंगे आपके लिए स्मॉल लीग में सुंदर या फिर अश्विन, दोनों में से कोई एक, बट मोस्ट लाइकली सुंदर, ठीक है। तो मैं यहाँ पे सुंदर और अभिषेक शर्मा दोनों में से कोई एक भी ले सकते हो। फिर बॉलिंग में ये तीन बॉलर्स मैं ले चुका हूँ, इनके अलावा Bhuvneshwar is there, Natarajan is there, Fazalhaq Farooqi is there. तो all three are very good options, even Adil Rashid is there. तो लेट्स सी किस तरीके से दोनों टीमों का कॉम्बिनेशन रहेगा। बट मुझे लगता है आप यहाँ पे फजल को ले सकते हो अगर SRH की पहले बॉलिंग आ जाती है, वो नटराजन को भी ले सकते हो अगर SRH की पहले बॉलिंग आ जाती है। तो ये जो फाइनल प्लेयर है थोड़ा सा कंफ्यूजन रहेगा। I am going with bowler only. मैंने अभिषेक शर्मा को पिक किया ओवर अदर प्लेयर्स, मैंने बैटर को प्रेफर किया to be honest on this type of pitch, तो मैं बैटर के साथ हूँ। मैंने टॉप फोर मैंने ऑलमोस्ट कवर कर लिया SRH के, मैंने टॉप थ्री कवर कर लिए RR के, ठीक है, और मैंने RR के बॉलर्स कवर कर लिए, तीन बॉलर्स। हो, चाहो आप होल्डर को ड्रॉप कर सकते हो, आप चाहो बोल्ट को ड्रॉप कर सकते हो, और मुझे लगता है यहाँ पे आप लोग मयंक को भी डेफिनेटली ड्रॉप कर सकते हो। तो आपको मयंक की जगह पे कोई एक एक्स्ट्रा बॉलर मिल जाएगा SRH का, लाइक फजलुक फारूकी, तो वो आप सोच सकते हो यहाँ पे मयंक को ड्रॉप करके फजलुक फारूकी का लेना। इवन होल्डर को ड्रॉप करके आप चाहो तो ऑलराउंडर में कोई और ठीक प्लेयर आपको लग रहा है तो आप उसे भी पिक कर सकते हो, ठीक है। कैप्टन वाइस कैप्टन से मुझे लगता है जो दोनों विकेट कीपर से बहुत अच्छे ऑप्शन है कैप्टन वाइस कैप्टन से के। इवन होल्डर अगर पहले बॉलिंग आ जाती है RR की तो आप होल्डर को भी कर सकते हो। I am going with Buttler as my captain, vice captain as my Smith, कोई बिकॉज सॉलिड कोई ऑलराउंडर नहीं है तो हम लोग विकेट कीपर्स दोनों के साथ चले जाएंगे और दोनों में से कोई एक ही विकेट कीपिंग करेगा, मोस्ट लाइकली संजू सैमसन। तो ये हो गया मेरे captain vice captain. Grand league में मयंक को टॉप करो, ग्रैंड लीग में राहुल त्रिपाठी, अभिषेक शर्मा, इनको ग्रैंड लीग में कैप्टन वाइस कैप्टन करो। इवन यशस्वी जायसवाल को करो, होल्डर को ड्रॉप करो ग्रैंड लीग में, ठीक है, बोल्ट को ड्रॉप करो ग्रैंड लीग में, फजल को ट्राई करो, आदिल रशीद को ट्राई करो, ऐसे प्लेयर जिनका सिलेक्शन है उनको ट्राई करो, वो आपके लिए ग्रैंड लीग में बहुत सॉलिड गेम चेंजर, गेम चेंजर बन सकते हैं इस मैच के लिए, ठीक है। एक और बात, ये कोई फाइनल टीम नहीं है, फाइनल टीम आपको Telegram Channel पे टॉस के बाद मिलती है। ये मैंने आपको preview दे दिया, बट मैंने आपको पहले आठ प्लेयर्स दिखाए, फिर बाद में तीन प्लेयर्स पिक किए, तो तीन प्लेयर्स वेरी हो सकते हैं according to situation, according to the playing eleven of both the teams. तो फाइनल टीम आपको Telegram Channel पे टॉस के बाद मिलेगी, तो Telegram Channel पे आ जाओ, कमेंट आपको सॉरी Telegram Channel की लिंक आपको कमेंट सेक्शन में फर्स्ट कमेंट में मिल जाएगी। यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करो, नेक्स्ट वीडियो आएगा तो आपको ऑब्वियसली नोटिफिकेशन मिल जाएगा, तो यार डेफिनेटली कर लो सब्सक्राइब और बेल आइकन को प्रेस कर दो। Thank you so much guys for watching.